Hi everyone, welcome back to the React.js Advanced Video Tutorial. My name is Anil, और इस वीडिये के अदर में बात करने वाले हैं Fragments की, Fragments क्या होते हैं, क्यों यूज़ कर सकते हैं और एक example भी देखेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले में आपको यहाँ भी दिखाना चाहूँगा कि जब भी आप कोई भी element यूज़ करते हो, कोई भी component यूज़ करते हो React के अंदर तो आपको एक wrapper देना होता है, जैसे कि आपने हाँ पर div wrapper दिया होगा है, H1 tag को ठीक है, ताकि अगर एक से जादा H1 tag होगे, तो एक div के अंदर हो wrapped होने चाहिए, ठीक है तो उससे होता क्या है, कि आपके पास एक extra div create हो गया, यह आपका main div हो गया, उसके बाद जो हम index वाले page के अंदर define करते है, root ID के साथ में, उसके बाद में यह एक div extra हो गया है, ठीक है तो हो सकता है कि आप इसको remove करना चाहते होगे, आप उसको dome element में problem कर रहा है, तो आप तो कैसे remove करोगे, आप यहां से use import करोगे, fragment और इस fragment को आप यहां पे as an div use करोगे, और चैसे आप इसको as an div के साथ में replace कर दोगे, तो आप देखने वाले हो, कि अब यहां पे कोई भी extra div नहीं है, आपके पास, root element के बाद में direct यहां पे h1 tag आगा, तो आप बोलोगे, ठीक है, बट इसके actually use है कहां पे, एक div हम नहीं है, और रिमूव कर दिया, तो कोई problem नहीं है, देखिए, मान लिजी कि आपके बास दो element है, आप example भी दिखाऊंगा, अबर थोड़ा सा पहले आपका एक child element है, और एक parent element है, और जो parent element है, वो यहां पे ul return कर रहा है, ठीक है, यहां पे ul, ठीक है, आप, वो यहां से ul दे रहा है, और child element है, उसके अंदर li पढ़ी होंगी सारी के सारी, li 1, 2, 3, 4, इस तरीके से, तो उनके बीच में कभी भी ul करना directly li आता है, तो बीच में यहां पे जबरदस्ती div नहां आए, क्योंकि वो आपका element को भी invalidate कर देता है, और भी आपको style हो गएर apply कर रहे हो, तो भी बहुत से problem create कर सकता है, उसको कैसे resolve करेंगे, ठीक है, वो इस example में देखते हैं, बट एक चीज़ आपको और बतायता हूं, कि fragment आप इस तरीके से use कर यहां ठीक है, ठीक है, आभी example के लिए मैं यहां और चाइल्ड ऐलिमेंट बना रहा हूं, यहां यहां भी const ले रहा हूं, const list और यह basically एक return करेगा, div return करेगा यहां सबसे पहले यह, ठीक है, और इसके अंधर let's say यह एक li return कर रहा है, ठीक है, और यहां और यहां पर यहां औ यहां पर है let's say name और यह कुछ और इसकी copies बना लेता हूं है तो तीन let's say age and email अब मैं इसको यहां पर use करना चाहता हूं तो मैं कैसे use कर सकता हूं यहां पर div ले लेता हूं by default यहां पर div लो ना लो अब यह के लिए कुछ फरक नहीं पड़ रहा तो मैं अब यह के लिए लेता हूं ताकि हमारा by default structure दिखे हमें कि वो कैसा है तो अब यह मैं जैस मैंने बना लिया तो अब मैं यहां पर list basically use कर सकता हूं और इसने मुझे यहां पर output क्या दिया यहां पर तीन नॉर्मल सी list दे दी बट list से पहले मैं पता है कि हम लोग basically ul use करते हैं ठीक है तरवाज सो invalidate होता है ul use करेंगे इस तरीके से और बाद में हमने list डा ली अब इसका structure देखते हम तो हमें क्या मिलता है structure के अंदर basically मैं जाओंगा यहां पर तो मुझे यहां पर ul मिला उसके बाद में मुझे यहां पर div मिल गया और फिर मुझे ally मिल गई तो यह तो structure गलत हो गया tip तो कभी आता नहीं इस तरीके से ठीक है तो अगर मैं आप यहां पर fragment use कर लोगा इस तरीके से तो उसका structure से ही हो जाएगा अब देखे जीवल के अंदर यह like ठीक है तो इस तरीके से fragment आपका एक जो extra element होता है उसको remove कर देता है dome के अंदर से तो इस तरीके से हम use कर सकते हैं fragment को तो अगर कुछ confusion है तो मुझे comment box में पूल सकते हो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा बाई बाई टेक केर